नमस्कार, जय हिंद, आभार, आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग शुरू करने वाले हैं नाउन से कि नाउन क्या होता है। दोस्तों, बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही मज़ेदार तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ कि नाउन क्या होता है। आज अगर आपने प्रॉपर तरीके से ध्यान से समझ लिया, पढ़ लिया, तो भविष्य में ज़िंदगी में कभी भी आप नाउन को नहीं भूलने वाले हैं। आपने ज़िंदगी में बहुत बार नाउन की डेफिनेशन पढ़ी होगी, noun is the name of a person, place और थिंग, लेकिन हमेशा डेफिनेशन पढ़ के आपने छोड़ दिया, आपने कभी इसके बारे में सोचा नहीं, विचार नहीं किया कि नाउन एक्चुअल में होता क्या है, उसकी डेफिनेशन में ऐसा क्या है कि वो हमें याद ही नहीं रहती है। तो आज, लेकिन आज पढ़ने के बाद, आज नाउन की डेफिनेशन पढ़ने के बाद, उसको समझने के बाद, आप जिसके भी साथ इसको शेयर करोगे, जिसके भी साथ आप इस पर डिबेट करोगे कि नाउन क्या होता है, तो मेरा दावा है कि आप उससे हमेशा एक नंबर ऊपर ही रहोगे। आप उससे हमेशा एक नंबर ऊपर ही रहोगे, क्योंकि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो उससे हमेशा ज़्यादा रहेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं, नाउन क्या होता है। देखिए नाउन क्या होता है, आप अपने जहाँ पर भी आप बैठे हैं ना, आप अपने चारों तरफ नज़र घुमाइए, आपके चारों तरफ जो भी चीज़ें हैं आप उनको एक बार देखिए, सरसरी तौर पे देखिए कि आपके चारों तरफ क्या है। आपके चारों तरफ दीवार है, आपके हाथ में पेन है, बुक है, या लैपटॉप पे अगर आप पढ़ रहे हैं लैपटॉप है, या फिर आप मोबाइल पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके हाथ में मोबाइल है, या उसके बाहर अगर आप देखिए घर है, दरवाज़ा है, पार्क है, सिटी है, मार्केट है, डॉक्टर्स हैं, टीचर्स हैं, स्कूल है, एवरीथिंग एवरीथिंग अराउंड यू, जो भी आपके सराउंडिंग में चीज़ें हैं, जो भी आप देख रहे हैं, जिसका कुछ नाम दिया गया है या जिसको किसी नाम से कोई बुलाता है, उसको हम नाउन ही कहते हैं। अरे ये तो बहुत इंटरेस्टिंग है, ये तो आज आज तक किसी ने बताया ही नहीं था कि यार हमारे चारों तरफ नाउन ही नाउन भरी पड़ी हैं। पिल्लो नाउन है, बुक नाउन है, क्लिपबोर्ड नाउन है, पेन नाउन है, ईयरफोन नाउन है। भाई इतनी सारी नाउन हमारे चारों तरफ भरी पड़ी हैं और हम नाउन की डेफिनेशन पढ़ रहे थे, नाउन की डेफिनेशन पढ़ के नाउन ही समझ में नहीं आ रहा था आज तक। लेकिन ऐसा नहीं है, अब आपको नाउन समझ में आने वाली है। देखिए डेफिनेशन में क्या लिखा है, noun is the name of a person, place. Noun is the name, किसका नाम भाई? नाम है किसका? पर्सन का, प्लेस का, जगह का, थिंग्स चीज़ों का, एनिमल का, या फिर फीलिंग्स का, जैसे लव, जैसे हैप्पीनेस, या फिर ये कहें सोरो यानी दुख, ग्रीफ और आइडिया। तो इस प्रकार की जो भी चीज़ें आप अपने चारों तरफ देखते हैं उनका कोई नाम है, उसको आप नाउन कह सकते हैं। अब आप मुझे बताइए, नाउन, नाउन बिल्कुल भी रटने की ज़रूरत नहीं है, रटने के तो कोई काम ही नहीं है, रटने की तो बिल्कुल ज़रूरत आपको है ही नहीं। आप सिंपली ये देखिए कि आपको चारों तरफ क्या क्या चीज़ें हैं, उनका कोई नाम है जिससे आप उनको बुलाते हैं। चार्जर, मोबाइल, Pen tab, pen tablet, bag, table, bed, ये सब चीज़ें नाउन है। ये सब चीज़ें क्या है? नाउन है। तो हम क्या कह सकते हैं? हम क्या कह सकते हैं? हम कह सकते हैं नाउन कुछ भी नहीं है, नाउन कुछ भी नहीं है, बट क्या है? नेमिंग वर्ड। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। नाउन कुछ भी नहीं है बट क्या नेमिंग वर्ड है, यानी हर वो चीज़ जिसको कोई नाम दिया गया है वो नाउन है। हर वो आदमी जिसको कोई नाम दिया गया है नाउन है। हर वो जगह जिसको कोई नाम दिया गया है नाउन है। हर वो जानवर जिसको कोई नाम दिया गया है वो नाउन है। और ऐसी फीलिंग्स जिसको नाम दिया गया है वो नाउन है। जैसे प्यार, मोहब्बत, ईमानदारी, सोरो, दुख, हैप्पीनेस, फीलिंग्स, हंसना, मुस्कुराना, रोना, ये सब क्या नाउन है? वो किस प्रकार के नाउन है वो हम आगे इनके कैटेगरी जब हम लोग पढ़ेंगे तब हम इसको हम पढ़ लेंगे कि ये किस प्रकार के नाउन में आता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल से अब समझते हैं। Vibha is happy because she won the first prize. Vibha क्या है? नाम है। प्राइज क्या है? वो, वो चीज़ है, वो मेडल है, वो मॉन्यूमेंट, वो मोमेंटो, मोमेंटो है जिसको उसने जीता है। प्राइज, उसको कोई नाम, नाम दिया गया है ना, तो ये क्या है? नाउन है। वो किस प्रकार के नाउन है? वो प्रॉपर नाउन है कि कॉमन नाउन है कि मटीरियल नाउन है कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, वो हम बाद में पढ़ लेंगे जब हम कैटेगरी पढ़ेंगे। Rohan is flying a kite with his sister. Rohan नाम है, सिस्टर किसी की सिस्टर है ना, सिस्टर भी क्या है? नाउन है। रोहन भी क्या है? नाउन है। रोहन प्रॉपर नाउन है, सिस्टर कॉमन नाउन है। उसकी डेफिनेशन हम आगे पढ़ेंगे। अब आप मुझे बताइए कि नाउन आपको समझ में आया कि नहीं आया। अब आप पूछ रहे होंगे कि यार नाउन हम पढ़ रहे हैं, इतना मेहनत कर रहे हैं इसके पीछे, बट आपने ये तो नहीं बताया कि हम नाउन क्यों पढ़ रहे हैं, उसका रीज़न क्या है, उसका कारण क्या है। इसके पहले वाले लेक्चर्स में, इसके पहले वाले लेक्चर को अगर आपने पढ़ा होगा, आपने देखा होगा, तो उसमें आपको समझ में आ गया होगा कि हम नाउन क्यों पढ़ रहे हैं। कोई भी सेंटेंस होता है ना, कोई भी सेंटेंस होता है तो उसके अंदर मैक्सिमम जो पार्ट होता है वो नाउन का ही होता है। पार्ट ऑफ स्पीच में हमने पढ़ा था कि किसी भी सेंटेंस में जो मैक्सिमम पार्ट होता है वो नाउन का ही होता है। तो जब पार्ट्स ऑफ स्पीच में हमारे बोले जाने वाले हर सेंटेंस के अंदर नाउन आएगी तो हम नाउन को क्यों ना पढ़ें? नाउन तो पढ़ना ही पड़ेगा ना कि वो किस प्रकार के नाउन है। और नाउन होता क्या है एक्चुअल में? नाउन तो ये है, देखो ये है नाउन, ये है, तो इनके बारे में तो हमने पढ़ना ही पड़ेगा।
इसलिए हम कहते हैं कि नाउन हम, हमें इसलिए पढ़नी चाहिए क्योंकि पार्ट्स ऑफ स्पीच में हर एक सेंटेंस में मैक्सिमम जो हिस्सा होता है वो नाउन का होता है, इसलिए हमें नाउन को पढ़ना है। और नाउन क्या होता है, नाउन को हम किस प्रकार से पहचान सकते हैं, ये मैं आपको अभी समझा चुका हूँ। चलिए आगे चलते हैं। पर्सन दिया गया है भाई, पर्सन फीमेल भी हो सकता है, मेल भी हो सकता है, न्यूट्रल जेंडर भी हो सकता है। प्लेस कोई बैंक हो सकता है, कोई मार्केट हो सकता है, या कोई मंदिर हो सकता है, या और भी प्रधानमंत्री निवास हो सकता है, राष्ट्रपति निवास हो सकता है, कोई स्कूल हो सकता है। इन सब में क्या आएगा, ये सब किस कैटेगरी में आएंगे, प्लेस में। थिंग्स में देखिए आपके चारों तरफ जो भी चीज़ है, बुक्स हो गया, बैग हो गया, बोतल हो गया, पेन हो गया, माइक हो गया, ये सब कहाँ कहाँ पर आएंगे, ये सब थिंग्स में आएगी। तो ये चीज़ आपको समझ में आ ही गई होगी। अब देखिए क्या है, इसको देख के आपको क्या लगता है। मैंने आप जब भी आपको बताया कि नाउन में नाउन किस किस कैटेगरी के अंदर आती हैं, गाय एनिमल में आएगा, ये जो कार्ट है ये ये कार्ट थिंग्स में आएगी, ये पूरा का पूरा विलेज अगर हम कहें तो ये किस में आएगा, जगह में आएगा ना, प्लेस में आएगा, ये प्लेस में आएगा। तो ये सब क्या है, नाउन है। प्लेस, प्लेस क्या, विलेज क्या है, विलेज एक कॉमन नाउन है। और अगर मैं कहूँ रामपुर, अगर मैं कहूँ रामपुर तो रामपुर क्या हो गया, रामपुर प्रॉपर हो गया, क्योंकि वो नाम हो गया ना किसी जगह का। विलेज वो तो चलो हम कैटेगरी जब आगे पढ़ेंगे वो आपको समझा देंगे क्या होता है। ओके नेक्स्ट, नाम। अभी मैं जैसे आपको बता रहा था फेमस पर्सनैलिटीज़ के अगर आप नाम देखें तो वो भी क्या हो गया, नाम हो गया, प्रॉपर नाम हो गया। देखिए कौन चीज़ प्रॉपर है, कौन चीज़ कॉमन में आएगी, वो मैं आपको साथ साथ बता रहा हूँ। महात्मा गांधी जी प्रॉपर नाम है किसी एक व्यक्ति का, तो इसलिए हम उनको वो उसको क्या कहेंगे, हम उनको कि वो प्रॉपर नाउन है। और अगर हम इसको कहते हैं कि काऊ, काऊ क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। लेकिन अगर हम ये कहें एनिमल, तो एनिमल के अंदर तो बहुत सारे जानवर इकट्ठे होके आ गए ना, तो एनिमल क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। एनिमल तो कॉमन नेम दिया गया है, एनिमल के अंदर तो आपका शेर भी आ जाएगा, एनिमल के अंदर आपकी गाय भी आ जाएगी, एनिमल के अंदर आपका डॉग भी आ जाएगा, ठीक है। तो इन सबको मिला के इनको हम क्या बोलते हैं, एनिमल। इसलिए ये किस कैटेगरी में आ गए, कॉमन नाउन के कैटेगरी में आ गए। लेकिन अगर हम कहें गाय का कोई नाम दे रखा आपने प्रॉपर, या डॉग का आपने कोई नाम दे दिया आपने प्रॉपर, जेवियर, तो ये क्या हो गया? प्रॉपर नाउन। तो इस प्रकार से हम आपको कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन के बारे में आगे बताएंगे, ठीक है। ये सब चीज़ों को देख के आप समझ में आ गया होगा आपको, ये सब किस में आते हैं, ये सब नाउन में आएगा, ठीक है, ये सब नाउन में आएगा। अब आप देखिए यहाँ पे टाइप्स ऑफ नाउन, नाउन के कितने प्रकार होते हैं। नाउन के देखिए, नाउन तो नाउन हो गया, आपको नाउन समझ में आ गया नाउन क्या होता है। हर वो चीज़, हर वो चीज़ जिसको कोई नाम दिया गया वो नाउन के कैटेगरी में आता है, ठीक है। लेकिन अपनी सुविधा के लिए, अपने अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने नाउन्स को क्या किया, हमने चार कैटेगरीज में बांट दिया है। नंबर पहले वन कैटेगरी क्या है, प्रॉपर नाउन्स, दूसरी कॉमन नाउन, तीसरी एब्स्ट्रैक्ट नाउन, फिर कलेक्टिव नाउन आ गया, फिर मटेरियल नाउन आ गया। पांच कैटेगरीज में हमने इनको बांट दिया है, ठीक है। अब एक एक करके हम ये कैटेगरीज पढ़ेंगे। अगर मैं एक ही लेक्चर में ये पूरी की पूरी पांच कैटेगरीज पढ़ाऊंगा तो ये काफ़ी लेंथी लेक्चर हो जाएगा, इसलिए मैंने क्या किया है, इनको दो भागों में डिवाइड किया है। ये जो नाउन्स है इनको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। दो नाउन्स मैं आपको इस लेक्चर में पढ़ाऊंगा और rest of the nouns, abstract, material और कलेक्टिव नाउन, ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊंगा। चलिए सबसे पहले समझते हैं प्रॉपर नाउन क्या होता है। देखिए प्रॉपर नाउन क्या होता है कि कोई भी ऐसा नाम जो किसी प्रॉपर व्यक्ति, स्थान यानी जगह, ठीक है, एनिमल, और क्या था, फीलिंग्स। फीलिंग्स तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आ गया, उसको तो हम ऐसे अलग कैटेगरी में रख सकते हैं। यानी ऐसा कोई नाम जो किसी प्रॉपर व्यक्ति विशेष को दिया गया है, ठीक है। जैसे ये हम पढ़ते हैं यहाँ से, once upon a time there was a village called Lillypool. Village का नाम बता रहा है क्या है, लिलीपूल। अगर हम विलेज की बात करें कि भाई ये गांव है, कौन सा गांव, गांव तो बहुत सारे हैं, गांव तो बहुत सारे हैं, तो गांव तो क्या हो गया, कॉमन नाउन। गांव क्या हो गया, कॉमन नाउन। लेकिन गांव का नाम दे दिया उसने, once upon a time there was a village Lillypool. Lillypool क्या हो गया, प्रॉपर नाउन। ध्यान से देखिएगा, बहुत ही बहुत रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ये चीज़ समझने के बाद, ये लेक्चर पढ़ने के बाद आपको बिल्कुल भी कोई चीज़ रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन, सारी नाउन्स आराम से समझ में आने वाली है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि there was once upon a time there was a village. Village क्या हो गया, विलेज के अंदर बहुत सारे विलेज आ सकते हैं, ठीक है। विलेज के अंदर में से जानखेड़ा, रामपुर, मनिहारन, ठीक है, उसके अंदर फिर आपका और भी मनी माजरा, बहुत सारे नाम उसके अंदर आ सकते हैं। लेकिन विलेज बहुत सारी चीज़ों को मिला के जो एक चीज़ बनाई गई है ना, उसको हम कहते हैं कॉमन नाउन। यानी कॉमन नाम दिया गया है सबको कि सबके लिए एक नाम अगर यूज़ हो रहा है, यानी बहुत सारे गांव के लिए, बहुत सारे अलग-अलग गांव, अलग-अलग नाम वाले गांव के लिए अगर हम कोई नाम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं क्या, विलेज। और विलेज क्या हो गया, कॉमन।
बट अगर किसी पर्टिकुलर गांव का आप नाम नाम देखें तो हम उसको कहेंगे प्रॉपर नाउन। तो विलेज यहाँ पे हो गया कॉमन नाउन, और लिली पोल यानी पर्टिकुलर गांव का नाम दिया गया है वो हो गया proper noun. Okay, next, a poor woman, poor woman, woman देखिए औरतें तो बहुत सारी हैं, औरतें तो बहुत सारी हैं, वुमेन्स तो बहुत सारी हैं, लेकिन क्या कह रहा है, a poor woman Jane lived there with her son Jack. ध्यान से देखिएगा, इस स्टोरी के माध्यम से ही आपको प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन दोनों चीज समझ में आ जाने वाली है। ठीक है, स्टोरी के माध्यम से आपको दोनों चीज समझ में आने वाली है। देखिए विलेज क्या था कि विलेज कॉमन है, उसके अंदर बहुत सारे गांव के नाम आ सकते हैं, तो इसलिए विलेज क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। लिलीपुल वो पर्टिकुलर गांव है जहां पे वो रहते थे, इसलिए लिलीपुल क्या है, प्रॉपर नाउन हो गया। अब पुअर वुमेन, वुमेन क्या है कि औरत है, औरत बहुत सारी औरतें हो सकती हैं, इसलिए वुमेन क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया। बट उसका नाम क्या था वुमेन का, जेन, जो उस गांव में रहती थी, उसकी इसलिए जेन उसने नाम दे दिया ना, तो जेन क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। बहुत सारी वुमेन में से एक वुमेन है जिसका नाम है जेन, तो इसलिए उसको नाम पर्टिकुलर नाम दे दिया, इसलिए जेन क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। Okay, lived there with her son Jack, with her son अपने सन के साथ रहती थी, इसका क्या नाम है, जैक। तो सन क्या हो गया, सन तो बहुत सारे यानी बहुत सारे लड़कों जो लड़के हैं वो कॉमन है, ठीक है, उनमें से एक पर्टिकुलर नाम है जैक, तो सन क्या हो गया, कॉमन नाउन, और जैक क्या हो गया, प्रॉपर नाउन। आगे देखिए, they had a cow called Spots. Cow क्या हो गया, कॉमन नाउन, और कॉल्ड स्पॉट्स यानी काउ का नाम रखा हुआ है पर्टिकुलर, काउ का पर्टिकुलर नाम रखा हुआ है, तो वो उसका नाम है क्या, स्पॉट्स, इसलिए स्पॉट्स क्या हो गया, प्रॉपर नाउन, और काउ क्या हो गया, common noun. Spots gave milk every day, Spots gave milk every day, हाँ, Spots gave milk every day and Jack sold it on each Sunday, on each Sunday proper दिन का नाम दिया है। अगर मैं कहूँ डे, अगर मैं कहूँ डे, डे तो क्या हो गया, कॉमन नाउन हो गया, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा दिन है, बट पर्टिकुलर नाम दिया है संडे, तो ये क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। To get money, okay, one day Spots, Spots क्या गाय का नाम है ना, proper noun, did not give milk, so Jack, Jack क्या प्रॉपर नाउन है, उसकी वो लड़के का नाम है, sold it to an old man named Mister Timberlake. देखिए मिस्टर टिम्बरलेक नाम है किसी का, इसलिए ये क्या हो गया, प्रॉपर नाउन, और ओल्ड मैन यानी मैन, अब हमें नहीं पता ना कौन सा मैन, यहाँ पे तो नाम दिया है, इसलिए नाम अगर दिया है तो वो नाम तो हो गया प्रॉपर नाउन, और मैन अगर कह रहा है तो मैन हो गया आपका कॉमन नाउन।
Okay, Mister Timberlake did not have money, so he gave Jack some magic beans, some magic beans. तो देखिए ये स्टोरी एक छोटी सी स्टोरी है। इस स्टोरी के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि प्रॉपर नाउन क्या होता है, कॉमन नाउन क्या होता है। अभी तक मैंने आपको कॉमन नाउन बताया नहीं है, मैं आपको खाली प्रॉपर नाउन ही समझा रहा था, लेकिन एग्जाम्पल्स क्योंकि सारे दे रखे थे इसलिए मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पे कि प्रॉपर नाउन क्या है और कॉमन नाउन क्या है। द वर्ड्स क्या, lily pool, the words lily pool, Jane, Jack, sports, Sunday and Mister Timberlake, ये सब क्या हैं? ये सब क्या हैं? प्रॉपर नाउन, क्योंकि ये प्रॉपर नाम दिए गए हैं किसी चीज़ को। ऐसे ही हमारे आसपास जितने भी लोग रह रहे हैं ना, अगर मैं कहूँ कि सिस्टर, सिस्टर तो क्या हो गया? कॉमन नाउन हो गया। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मेरी सिस्टर रेखा, तो रेखा क्या हो गया? पर्टिकुलर नाम हो गया किसी लड़की का, तो वो हो गया प्रॉपर नाउन। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। यही मैं आपको समझाना चाह रहा था कि प्रॉपर नाउन क्या होता है और कॉमन नाउन क्या होता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि proper noun give, give special name to a particular person, animal, place और थिंग। नाउन में हमेशा वही चीज़ चलेगी, पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग। वहाँ बस ब-, ये आप पर्टिकुलर पर्सन को कह रहे हैं या कॉमन को कह रहे हैं या कलेक्टिव कह रहे हैं, एब्स्ट्रैक्ट कह रहे हैं, वो चीज़ चेंज होती रहेगी, बट आप नाम तो उन्हीं चीज़ों को देने वाले हैं। जैसे एग्जाम्पल कह दीजिए, देखिए विशाल किसी को नाम दिया है, दिल्ली किसी जगह का नाम दिया है, इंडिया किसी देश को नाम दिया, अपना हमारे देश का नाम है, और राम किसी के, किसी को पर्टिकुलर नाम दिया गया है। दोस्तों जितने आसान तरीके से मैंने आपको प्रॉपर नाउन समझाया है एक स्टोरी के माध्यम से, आई होप, मुझे उम्मीद है, मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि ये प्रॉपर नाउन आपका जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर हो गया होगा और इसके बाद आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा, आपको रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं बचेगी। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख लेते हैं। Mister Verma is a doctor in his, in this hospital. Okay, Mister Verma तो नाम है ना किसी का, तो ये तो हो गया proper noun. Okay, hospital, hospital तो अब कोई भी नाम हो सकता है ना, ठीक है। कितने प्रकार के हॉस्पिटल आपके शहर में, किसी के भी हमारे शहर में है, तो हॉस्पिटल क्या हो गया? हॉस्पिटल हो गया कॉमन नाउन। और डॉक्टर, देखिए डॉक्टर किसी particular, Mister Verma is a doctor, Mister Verma की अगर बात कर रहा है तो मिस्टर वर्मा जो नाम है वो तो हो गया प्रॉपर नाउन। लेकिन अगर मैं कहूँ डॉक्टर, अगर मैं कहूँ डॉक्टर, तो डॉक्टर क्या हो गया? Common noun. Next, we have, we, we always travel by the Air India. देखिए we always travel by the Air India. Air India से अगर जाते हैं, यानी एयरलाइन तो बहुत सारी हैं, एयरलाइन तो बहुत सारी हैं, ठीक है, लेकिन इसने एयर इंडिया की बात करी है तो एयर इंडिया क्या हो गया? प्रॉपर नाउन हो गया। तो विधि, विधि क्या नाम है तो प्रॉपर नाउन हो गया। Wants to be an actress when she grows up, ठीक है, wants to be an actress. देखिए एक्ट्रेस तो बहुत सारी हैं, लेकिन उसमें से नाम लिया है विधि का। एक्ट्रेस क्या हो गया? कॉमन नाउन हो गया, लेकिन उसमें से एक नाम है विधि, विधि एक एक्ट्रेस है, तो विधि क्या हो गया? प्रॉपर नाउन हो गया। तो एक्ट्रेस क्या हो गया? कॉमन नाउन, और विधि क्या हो गया?
Proper noun. The Red Fort is a monument. देखिए रेड फोर्ट, रेड फोर्ट नाम दे दिया ना, लाल किला, ठीक है, लाल किला नाम दे दिया तो लाल किला क्या हो गया, प्रॉपर नाउन हो गया। और मॉन्यूमेंट बहुत सारे हैं, मॉन्यूमेंट में आपका, मॉन्यूमेंट में तो बहुत सी चीज़ें आ जाएंगी। मॉन्यूमेंट में आपका लाल किला भी आ गया, मॉन्यूमेंट में आपका ताजमहल भी आ गया, मॉन्यूमेंट में आपका राष्ट्रपति भवन भी आ गया। तो मॉन्यूमेंट में बहुत सारी चीज़ें आ सकती हैं। मॉन्यूमेंट कॉमन है, मॉन्यूमेंट कॉमन है तो मॉन्यूमेंट क्या हो गया आपका, common noun. Next, we will go to Delhi by the Rajdhani Express. Delhi तो प्रॉपर नाउन हो गया ना, और राजधानी एक्सप्रेस भी प्रॉपर नाउन इसलिए हो गया क्योंकि ट्रेन का नाम है, ट्रेन का नाम है, ट्रेन का नाम बता दिया, ठीक है। अगर यहाँ पे आता ट्रेन, अगर यहाँ पे ये लिखा आता ट्रेन, तो ट्रेन क्या हो गया, ट्रेन कॉमन नाउन हो गया, क्योंकि कौन सी ट्रेन है हमें नहीं पता। उसी प्रकार से Sachin Tendulkar is a cricketer. Sachin Tendulkar एक प्रॉपर नाउन है, बट क्रिकेटर तो बहुत सारे हैं, इसलिए ये कॉमन नाउन है। दोस्तों ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। जितना एक्साइटमेंट मुझे हो रहा है आपको पढ़ाते हुए, आप मुझे उम्मीद है, मुझे 100% उम्मीद है कि आपको भी उतना ही एक्साइटमेंट हो रहा होगा। अब कुछ रूल्स की बात कर लेते हैं। देखिए, proper nouns are always begins with capital letter. कोई भी प्रॉपर नाउन होगी, कोई भी प्रॉपर नाउन कहीं भी आप यूज करेंगे तो उसको हमेशा आप कैपिटल लेटर से स्टार्ट करेंगे, वो हमेशा कैपिटल लेटर में आएगी। जैसे कोई भी आप नाम लिख लीजिए, नाम लिख लीजिए राहुल, तो राहुल में हमेशा आर कैपिटल आएगा। दिल्ली किसी जगह का नाम आप लिख लीजिए तो हमेशा डी उसका जो लेटर है वो क्या है, कैपिटल आएगा। कहीं भी उसको आप सेंटेंस के स्टार्टिंग में यूज़ कर रहे हैं या एंड में यूज़ कर रहे हैं या आप मिडिल में यूज़ कर रहे हैं, प्रॉपर नाउन हमेशा कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट होगा। रूल टू कह रहा है कि article the, article the will not use before proper nouns. Proper noun के पहले आर्टिकल the नहीं लगेगा। जब मैं आर्टिकल आपको पढ़ाऊंगा ना, तीन प्रकार, तीन तरह के आर्टिकल होते हैं, ए, एन और द, ठीक है। द डेफिनेट आर्टिकल है, ए और एन इनडेफिनेट आर्टिकल हैं। इनका यूज कहाँ कहाँ पे होता है वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ बस अब आप इतना समझ लीजिए कि प्रॉपर नाउन से पहले आप द आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। कैसे? अच्छा, कंपैरिजन में हो सकता है। अगर हम, अगर हम किसी प्रॉपर नाउन, किसी प्रॉपर नाम का, जैसे अगर मैं बात करूं कि, अ, अ, किसी जगह का नाम मैं ले लेता हूँ, Kashmir, the Kashmir, Kashmir is the, Kashmir is the Switzerland of India, Kashmir is the Switzerland of India, the Kashmir is the Switzerland of India. यहाँ क्या कर रहे हैं हम, यहाँ स्विट्जरलैंड का कंपैरिजन हम इंडिया के साथ कर रहे हैं, स्विट्जरलैंड का कंपैरिजन हम इंडिया के साथ कर रहे हैं। द कश्मीर, कश्मीर क्या हो गया, कश्मीर हो गया प्रॉपर नाउन, बट चूंकि हम कंपैरिजन कर रहे हैं किसका, स्विट्जरलैंड का, तो क्योंकि वो ब्यूटीफुल यानी एक अच्छी सुंदर जगह के तौर पे हम उसका कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है? इसलिए वहाँ पे वो क्या कॉमन नाउन की तरह ट्रीट होती है और उसके साथ हम द का यूज़ कर सकते हैं। वो जब हम आर्टिकल पढ़ेंगे मैं आपको प्रॉपर तरीके से इसको बताऊंगा, बट यहाँ पर आप ये चीज़ ध्यान रखिए कि प्रॉपर नाउन के पहले द यूज़ नहीं होता। कैसे, एग्जाम्पल से समझते हैं कैसे। द, द अरुण, ये गलत है, कभी भी इस तरह से नहीं लिखा जाता। द दिल्ली, ये गलत है, कभी भी इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। यही ये रूल टू में कहना चाह रहा है कि प्रॉपर नाउन के पहले, प्रॉपर नाउन के पहले कभी भी द का यूज, आर्टिकल द का यूज नहीं होगा। रूल थ्री क्या कह रहा है कि article a an can be used as, as per rule. जहां पे ए लगेगा वहां ए लगा सकते हैं, जहां पे एन लगेगा वहां एन लगा सकते हैं, ठीक है, लगा सकते हैं। किसके साथ में, किसके साथ में, नाउन के साथ में। कि कौन सी नाउन, प्रॉपर नाउन के साथ में आर्टिकल ए और एन हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके भी एक्सेप्शंस हैं, जब हम आर्टिकल पढ़ेंगे तब हम आप, आपको बताएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए लास्ट में हम देखते हैं कॉमन नाउन क्या है। कॉमन नाउन, जो कि मैं आपको प्रॉपर नाउन पढ़ा रहा था, तो प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन मैंने आपको दोनों को, दोनों को कंबाइन करके मैंने आपको वहीं पे बता दिया था कि कॉमन नाउन देखिए होता क्या है। फिर भी यहाँ पे पर्टिकुलरली मैं आपको डेफिनेशन बता देता हूँ। तो common noun, common nouns gives common name to person. Common name दिए गए हैं किसको, पर्सन को, एनिमल को, प्लेस को और थिंग्स को। कैसे, boy, city, country, doctor, teacher, school, building, monument, ये सब क्या है, कॉमन नाम दिए गए हैं किसी भी पर्सन को, एनिमल को, प्लेस को और थिंग्स को, ठीक है। तो इसलिए कह रहा है कि जो कॉमन नाउन है ना, वो एक ऐसी जगह है, ऐसी चीज़ है, कॉमन नाउन ऐसी है कि कॉमन नाउन वो नाउन है जो किसी भी पर्सन, प्लेस, एनिमल और थिंग को कॉमन नाम दिया गया है। जैसे give common names of person, animal, place और थिंग्स, जैसे boy, city, girls and country दिया गया है। अच्छा, एग्जाम्पल से हम पढ़ लेते हैं, जैसे विशाल तो प्रॉपर हो गया, दिल्ली प्रॉपर हो गया, सुमन प्रॉपर हो गया, इंडिया प्रॉपर हो गया, ठीक है। अच्छा, ये तो प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन है, ये कॉमन नाउन की डेफिनेशन है। और इनमें दोनों में कंपैरिजन देखिए, आप देख लीजिए यहाँ पे कंट्री, अगर हम इंडिया बोलते हैं तो प्रॉपर नाउन में आ गया, बट अगर हम कंट्री बोलते हैं तो कॉमन नाउन में आ गया। अगर हम विशाल बोलते हैं तो प्रॉपर नाउन में आ गया, अगर हम बॉय बोलते हैं तो कॉमन नाउन में आ जाएगा। रिचा प्रॉपर नाउन में और गर्ल अगर हम बोलते हैं तो कॉमन नाउन में आ जाएगी। रिवर, रिवर कॉमन नाउन है, रिवर तो बहुत सारी हो सकती हैं, बट अगर हम पर्टिकुलर गंगा का नाम लेते हैं तो वो हो जाएगी प्रॉपर नाउन में। मंथ अगर हम बोलते हैं तो मंथ तो बारह होते हैं, और अगर हम प्रॉपर मंथ का नाम लेते हैं जनवरी, तो वो आ जाएगा प्रॉपर नाउन में।
नोट यहाँ पे एक छोटा सा दे रहा है, क्या है नोट में कि that proper nouns begins with capital letter. ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो प्रॉपर नाउन है वो हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगी। कॉमन नाउन के रेफरेंस में मैं आपको एक रूल और बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट है कि कॉमन नाउन अगर, अगर कोई सेंटेंस, अगर कोई सेंटेंस कॉमन नाउन से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है तो वो कैपिटल लेटर से शुरू होगा। अगर कोई सेंटेंस कॉमन नाउन से शुरू हो रहा है तो वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा। दोस्तों ये लेक्चर यहीं तक है। जितने शानदार तरीके से, जितने बढ़िया बेहतरीन तरीके से मैं आपको समझा सकता था, मैंने बहुत मेहनत की है इस लेक्चर को बनाने में, आपको समझाने में। और इस मेहनत के बदले मैं आपसे केवल एक चीज़ चाहता हूँ कि ये जो लेक्चर है ये आप मैक्सिमम लोगों तक पहुँचाइए, सो that जितना ज़्यादा हो सके लोग इस लेक्चर को देखें और अपनी ग्रामर को अच्छा करने की कोशिश करें। इसी तरह से हम ग्रामर को आगे बढ़ाते रहेंगे, लेक्चर्स को लाते रहेंगे। अगला जो लेक्चर होगा वो जो रेस्ट ऑफ द नाउन्स बची हुई है हमारी, कलेक्टिव नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन और मटेरियल नाउन, ये तीन नाउन हमारी बची हुई हैं। अगले लेक्चर में हम इसको फिनिश कर देंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.